हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ किरण। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चाट का नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आने लगता है। ये बड़े और बच्चों सबको ही पसंद आती है। आज मेरे किचन में बन रही है चटपटी सी ragda chaat की रेसिपी, जिसे मैंने हरे मटर से बनाया है। हरे मटर का सीज़न है और मार्केट में अच्छे मटर भी आ रहे हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इस चटपटी सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक किलो मटर को छीलकर उसके दाने निकाल लिए हैं। ये लगभग 500 ग्राम मटर के दाने हैं। तो अब हम इसे उबाल लेते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने गैस पे कुकर चढ़ा दिया है और अब मैं उसमें मटर के दानों को ऐड कर लेती हूँ। और इसी के साथ यहाँ पे एक बड़े साइज़ का आलू है, जिसे मैंने ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है, उसे भी इसी में ऐड कर लेती हूँ। और इसी के साथ उसमें एक गिलास पानी ऐड किया है मैंने और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक ऐड किया है मैंने इसमें। और अब कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसमें तीन सीटी लगा लेंगे। तीन सीटी में हमारे मटर और आलू अच्छे से गल जाएंगे और फिर हम कुकर को ठंडा होने देंगे, उसके बाद खोलेंगे। और अब कुकर ठंडा हो गया है, उसे खोलते हैं और अब चेक कर लेते हैं कि हमारे मटर और आलू अच्छे से पके हैं कि नहीं। आप देख सकते हैं मटर और आलू अच्छे से गल गए हैं। आप इस चाट को सूखे वाले मटर से भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादा सीटी लगानी पड़ती है। और अब चाट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है मैंने। और तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं और फिर इसमें आधी छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड कर लेते हैं और ज़ीरा को कुछ सेकंड्स भून लेते हैं जब तक कि ये चटकने नहीं लगते हैं। और यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्च को बारीक चॉप करके डाला है इसमें। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे खलबट्टे में अदरक और लहसुन को कूट लिया है मैंने और इसमें मैंने लगभग दो चम्मच लहसुन और अदरक को ऐड किया है। अदरक और लहसुन का स्वाद चाट में बहुत ही बढ़िया लगता है, इसमें कंजूसी न करें। ठेले पर भी जो चाट बनती है उसमें भी स्वाद इसी से आता है। और इसी के साथ इसमें बारीक कटी प्याज को भी ऐड कर लेते हैं। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ प्याज को ऐसे बारीक चॉप करके डाला है। और प्याज को भी एक से दो मिनट तक भून लेते हैं जब तक कि इनका कलर चेंज नहीं होने लगता है। इसे हमें बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का गुलाबीपन आ जाए, बस उतना ही हमें इन्हें भूनना है। और इसी के साथ अब यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े टमाटर को फाइन चॉप करके डाला है। अगर आप टमाटर छोटे वाले ले रहे हैं तो तीन ले लीजिएगा। और टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं इसके लिए यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच नमक ऐड कर लिया है। और अब लिड लगाकर इसे हम दो से तीन मिनट तक पका लेते हैं जब तक कि टमाटर पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। और तीन मिनट बाद चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें कुछ मसाले जाएंगे।
सूखे मसाले डालने से पहले गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है मैंने। और इसमें लगभग एक से डेढ़ चम्मच धनिया जीरे का पाउडर ऐड किया है मैंने और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच हींग ऐड किया है। हींग यहाँ पे ज़रूर ऐड कीजिएगा। हींग डाइजेशन में भी हेल्प करती है और खाने का स्वाद भी बढ़ाती है। और फिर हम यहाँ पे मटर की चाट बना रहे हैं तो हींग तो और भी ज़रूरी डालना हो जाता है इसमें। और मसाले जले नहीं, इसके लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच पानी ऐड किया है। और मसालों को अच्छे से हम भून लेते हैं, जब तक कि इसमें से तेल अलग नहीं होने लगता है। दो मिनट भूनने के बाद आप देख सकते हैं कि मसालों से तेल अलग होने लगा है। मसालों को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी होता है। मसाले जितने ही अच्छे से भुनेंगे, सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनेगी। इसे हम एक से दो मिनट तक और भून लेते हैं। आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन गए हैं, वो पैन को छोड़ने लगे हैं। और अब इसमें हम मटर और आलू को ऐड कर लेते हैं, जो कि हमने उबाल के रखा था। ये चाट बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपने एक बार इस चाट को घर पे बना लिया तो फिर आप मार्केट की चाट खाना भूल जाएँगे। और हम स्पैचुला से आलूओं को तोड़ लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है इन्हें। इन्हें मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर इसमें हम पानी ऐड करेंगे, क्योंकि चाट बहुत ठीक नहीं अच्छी लगती है। और फिर अभी इसको हमें पकाना भी है तो इसमें मैंने तीन कटोरी पानी ऐड किया है, छोटी वाली कटोरी है। और फिर इसे हम कवर करके चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे। इससे मटर और आलू मसालों को अच्छे से ऑब्जर्व कर पाएँगे और हमारी चाट बहुत अच्छी बनेगी। और गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम मीडियम रखेंगे और फिर पाँच मिनट बाद चेक करते हैं। देखिए, हमारी चाट आलमोस्ट तैयार है। इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच चाट मसाला ऐड किया है मैंने। चाट मसाला डालते समय वीडियो शूट नहीं हो पाया है। और इसमें बारीक कटी हरी धनिया को ऐड करके इसे कवर करके हम दो मिनट तक छोड़ देते हैं। फिर उसके बाद सर्व करेंगे। और अब चाट सर्व कर लेते हैं और इसे सजा लेते हैं, जैसा कि हम ठेले पर या मार्केट में जाके खाते हैं। तो इसके ऊपर हरी धनिया की चटनी ऐड कर लेते हैं और इसके बाद इस पर Imli ki Chutney ऐड कर लेते हैं। Imli ki Chutney का वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से इसे देख सकते हैं। और इसके ऊपर बारीक कटी प्याज को ऐड कर लेते हैं। चाट में अगर दही पसंद करते हो तो दही ऐड कर लीजिएगा। मेरे पास आज नहीं था तो इसलिए मैं ऐड नहीं कर पाई हूँ। इसमें बारीक कटी हरी धनिया और हरी मिर्च को भी ऐड कर लेते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर दीजिएगा। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे काला नमक, भुने ज़ीरे का पाउडर और चाट मसाला ले लिया है। इसे भी बारी बारी से स्प्रिंकल कर लेते हैं इसके ऊपर।
तो पहले काला नमक स्प्रिंकल किया है मैंने इस पर और उसके बाद भुने ज़ीरे का पाउडर और चाट मसाला स्प्रिंकल किया है और इसी के साथ इस पर अनार के दानों को भी ऐड कर लेती हूँ। अनार के दाने चाट में बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखिए हमारी चाट देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है ना। और इसी के साथ इस पर बारीक वाली सेव ऐड कर लेते हैं। अगर आपके पास पापड़ी हो तो उसे भी आप ऐड कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।